तो और गाइज कैसे हो आप लोग? तो फाइनली एप्पल ने iOS 17.5 को रिलीज़ कर दिया है स्टेबल वर्जन। इसके साथ iPadOS, macOS, watchOS, tvOS, HomePod OS जो 15.5 का जो स्टेबल वर्जन, जो फाइनल वर्जन होता है पब्लिक के लिए एप्पल ने रिलीज़ कर दिया है। तो आईफोन के लिए तो मैंने वीडियो रिलीज़ कर दिया है, मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हैं 17.5 का स्टेबल वर्जन के अंदर क्या-क्या नया फीचर देखने मिलता है। इस जगह पे बात करते हैं आईपैड के अंदर क्या फीचर आपको देखने मिलता है, और इस जगह पे वॉच के अंदर, और इस जगह पे अगर आपके पास मैक है तो इसके ऊपर क्या फीचर मिलता है, ये तीनों चीज़ इस एक ही वीडियो के अंदर कवर करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं iPadOS 17.5 का जो साइज है वो 800 MB के आसपास, और उसका जो स्क्रीन शॉट रखा था वो डिलीट हो गया, तो इस जगह पे मैं बता नहीं सकता। लेकिन जैसे जाता हूँ सेटिंग्स में और सॉफ्टवेयर अपडेट में, तो इस जगह पे देख सकते हैं मेरा जो है सॉफ्टवेयर अपडेट है और ये स्टेबल वर्जन ही ना, तो इस जगह पे बीटा वर्जन मैंने ऑन किया है, ये ऑफ ही है। तो इसके अंदर सबसे पहला जो फीचर आपको देखने मिलता है ये वॉलपेपर, और इसके लिए जाना पड़ता है आपको सेटिंग्स वॉलपेपर के अंदर, और इस जगह पे आएंगे तो इसके नीचे आपको जो है प्राइड का एक ऑप्शन दिया है, और ये जो प्राइड का ऑप्शन ये आपको आईफोन, आईपैड और वॉच के अंदर तीनों वॉलपेपर आपको इस जगह पे देखने मिल जाएगा। तो जैसे इस जगह पे आएंगे तो ये प्राइड वाला जो इस जगह पे क्लिक करना है, तो क्लिक करने के बाद इस जगह पे ये ऑप्शन आपको देखने मिल जाएगा, बीजेट वगैरह सेट कर सकते हैं। टोटल इस जगह पे पांच कलर्स आपको देखने मिलता है, तो आपको कौन सा पसंद है आप इसको यूज़ कर सकते हैं और ऐड करेंगे इस जगह पे बीजेट वगैरह ऐड करेंगे तो सारी चीज़ को आप इस जगह पे कर पाएंगे। और इसके बाद जो नेक्स्ट फीचर है फाइंड माई के अंदर, फाइंड माई के अंदर क्या है, कोई भी अगर आपके पास डिवाइस है उस डिवाइस को जब आप किसी जगह पे सबमिट करते हैं जो एप्पल सर्विस सेंटर के अंदर जो कुछ अगर इशू है तो इस जगह पे क्या बोलते हैं लोग, जो भाई फाइंड my of कर दीजिए, तो इस जगह पे आप फाइंड my on कर सकते हैं और उसको फाइंड my on करके ट्रैक भी कर सकते हैं अगर उस जगह पे आप चाहे तो। मतलब वो ऑप्शन आपको दिया है जो रिपेयर का, तो ये जो रिपेयर का ऑप्शन है इसके लिए आपको फाइंड my के अंदर जाना है। जो डिवाइस आपका लिंक है इसको जब लेफ्ट स्वाइप करेंगे तो इस जगह पे आपको डिलीट का ऑप्शन है, इसके ऊपर जब क्लिक करेंगे तो इस जगह पे आपको देखने मिलता है prepare this device for repair. तो इस जगह पे आप कंटिन्यू करके आपका डिवाइस का जो फाइंड my इस जगह पे आप इसको कंटिन्यू रख सकते हैं, ताकि इस जगह पे आपका डिवाइस उसी सर्विस सेंटर पे है या उस सर्विस सेंटर से दूसरा कहीं पे गया है, तो ये सारे लोकेशन को इस जगह पे आप ट्रैक कर सकते हैं। और इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा पॉडकास्ट के अंदर, पॉडकास्ट अगर आप ओपन करते हैं और उसको प्ले करते हैं तो इस जगह पे क्या होगा, इस जगह पे इसका कलर आपको देखने मिलता है, लेकिन एक कलर जो है आपको अपना विजिट के अंदर भी देखने मिलता है। और इस जगह पे अगर आप नेक्स्ट करेंगे तब भी ये कलर चेंज होगा। तो इस जगह पे देख सकते हैं कलर है, और इस जगह पे मैं अगर इस जगह पे दूसरा कुछ नेक्स्ट करता हूँ तो इसको अगर मैं प्ले करता हूँ इस जगह पे तो इसका जो कलर चेंज हो जाएगा। तो एक नया चेंज इसके अंदर देखने मिलता है। इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा बुक्स ऐप्स के अंदर, आप बुक्स ऐप्स के अंदर भी आपको जो है फ्लैश स्क्रीन शो होगा जब फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे।
और इस जगह पे जो है रीडिंग का ऑप्शन दिया है, जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो नीचे की तरफ कर देगा। और इस जगह पे जो है टुडे रीडिंग जो मतलब आप इस जगह पे उसको चेक कर सकते हैं। तो बुक्स के अंदर हल्का सा चेंज किया है इस जगह पे, जैसे आईफोन के अंदर आपको देखने मिलता है सेम आईपैड के अंदर भी आपको देखने मिलता है। और इस जगह पे अगर आप एयर ड्रॉप करते हैं तो भाई एयर ड्रॉप के अंदर भी काफ़ी फास्ट किया है। पहला तो आपको फास्ट देखने मिलता था, तो अभी जो इसको और थोड़ा सा फास्ट बनाया। जैसे किसी को क्लिक करके और इसको जब आप शेयर के ऊपर क्लिक करते हैं और एयर ड्रॉप के अंदर जाते हैं तो काफ़ी फास्ट एयर ड्रॉप आप कर सकते हैं। तो ये मैं ट्राई किया, आप लोग भी ट्राई करके बताना कि क्या ये भी आप इसको रियलाइज़ कर रहे हैं जो काफ़ी फास्ट हो रही है या नहीं, आप लोग ज़रूर कमेंट्स में बताना। तो आईपैड के अंदर ये कुछ नए चेंजेस था। तो बात करें परफॉर्मेंस की, भाई परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, बैटरी लाइफ भी सही देखने मिल रहा है और बैटरी लाइफ के अंदर भी कुछ इशू नहीं है। और अगर बहुत ज़्यादा गेमिंग करेंगे तो थोड़ा सा हीट देखने मिलेगा, लेकिन मुझे इतना ज़्यादा मैं गेमिंग नहीं करता हूँ आईपैड के अंदर, तो मुझे इतना ज़्यादा हीट देखने नहीं मिल रहा है। मेरे हिसाब से नॉर्मली है। बाकी एप्पल पेंसिल वगैरह कनेक्ट कर रहा हूँ तो वो भी सही से कनेक्ट भी हो रहे हैं। तो एप्पल के पेंसिल के अंदर इस जगह पे अगर कुछ लिखना चाहते हैं तो आराम से इसको आप लिख सकते हैं, इसके अंदर भी कुछ इशू नहीं है। तो अगर इस जगह पे अगर आपके पास आईपैड है तो आप 17.5 को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस जगह पे iPadOS 17.5 के अंदर काफ़ी सही देखने मिल रहा है और ऐप क्राइसिस वगैरह इस जगह पे कुछ इस तरह का नहीं है। अपडेट है, इस जगह पे आके अपडेट भी कर लीजिए, जो भी आपका एप्लीकेशन वगैरह होगा इस जगह पे शो होगा, तो अपडेट कर लेंगे तो इस तरह का कुछ इशू नहीं आएगा। काफ़ी सही चल रहा है। आप लोग चाहे तो iPadOS 17 को अपडेट कर सकते हैं। और इसके साथ अगर आपके पास होमपॉड है तो होमपॉड को भी अपडेट कर सकते हैं। होमपॉड का जो है 17.5 और इसका बिल्ड नंबर देख सकते हैं 21L569। तो होमपॉड को भी मैंने अपडेट कर लिया। इसके बाद बात करते हैं जो एप्पल वॉच के अंदर क्या फीचर आपको देखने मिलता है। और इस जगह पे watchOS 10.5 का अपडेट भी एप्पल ने रिलीज़ कर दिया है और इसका जो साइज है 465 MB। और इस जगह पे क्लियर मेंशन किया है जो न्यू फीचर और इम्प्रूवमेंट्स, बग फिक्सेस इंक्लूडिंग। और इस जगह पे पहला तो न्यू वॉलपेपर जो फ्राइड वाला। और एप्पल वॉच को जब अपडेट करेंगे तो अपडेट करते टाइम आपका वॉच का जो बैटरी परसेंट वो 50 के ऊपर होना चाहिए, तब ये अपडेट होगा, नहीं तो इस जगह पे वो रुक जाएगा। तो इस जगह पे इसको देख सकते हैं और इस जगह पे इसका बिल्ड नंबर चेक कर लेते हैं। और 10.5 का जो बिल्ड नंबर है 21T576, तो इसका बिल्ड नंबर है। और इस जगह पे अगर आप लोग इसका फीचर को चेक करेंगे तो अपने आईफोन के अंदर भी चेक कर सकते हैं, एप्पल वॉच के अंदर। तो इस जगह पे मैं एप्पल वॉच के अंदर ही आपको करके दिखाता हूँ। तो इस जगह पे जो एप्पल वॉच है, पहला तो ये वॉलपेपर आपको देखने मिलता है। और ये जैसे आप इसको घुमाएंगे इस जगह पे देख सकते हैं, थोड़ा सा मैं स्लिंग करता हूँ इधर उधर तो ये मतलब एनिमेशन थोड़ा इधर उधर हिल रहा है, तो ये एक बढ़िया लुक देता है। लेकिन इसके ऊपर जब टैप करके रखते हैं और एडिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस जगह पे मल्टीपल कलर्स आपको देखने मिलता है। पहला तो इस जगह पे क्लिक करेंगे तो ये कलर आपको देखने मिलता है, इसके नीचे ये कलर जो इतना अच्छा नहीं है, वाइट के साथ ब्लू जो पर्पल, और इस जगह पे जो है आपको नेवी ब्लू वाइट, और इस जगह पे जो ये डार्क कलर है, और इसके साथ जो है आपका लाइट पिंक और पर्पल भी ऐड है इस जगह पे। और इसके साथ मतलब डिफरेंट डिफरेंट कलर, पर्पल है, ग्रीन है, ब्लू है, वाइट, तो ये सारे जो कलर पांच कलर इस जगह पे आपको देखने मिल जाएगा। तो आपके नीड के हिसाब से इस जगह पे ऐड कर सकते हैं। जैसे मैंने इसको ऐड किया, मुझे ये अच्छा लगा तो मैंने इसको ऐड करके रखा है। और इस जगह से आप चाहे तो इसको टैप करके नेक्स्ट कर सकते हैं, लेफ्ट राइट जो कौन सा आपको चाहिए। तो इस जगह पे watchOS 10.5 के अंदर ये जो प्राइड रेडिएशन वॉलपेपर, यही आपको एक अच्छा बढ़िया देखने मिलेगा। बाकी फेस ऑनर जो काफ़ी सारे जो बग था छोटे मोटे वो फिक्स किया है, तो इस जगह पे इतना ज़्यादा बग नहीं है। लेकिन इस जगह पे अगर आप सेलुलर प्लान को ऐड करते हैं तो इस जगह पे इसका बैटरी बैकअप बहुत ही कम देखने मिलता है, मतलब 24 आवर्स के अंदर आपको दोबारा चार्ज करना पड़ता है। और सेलुलर प्लान ऐड किस तरह से करना है, अगर आपको वीडियो नहीं मिल रहा है तो चैनल के ऊपर वीडियो है, जाके चेकआउट कर सकते हैं। और इस जगह पे macOS 14.5 को एप्पल ने रिलीज़ कर दिया। तो जैसे इसके ऊपर जाएंगे तो इस जगह पे इसका साइज़ दिखाएगा जो 2.53 GB। और इस जगह पे जब क्लिक करेंगे अपडेट के ऊपर तो इस जगह पे एग्री का ऑप्शन आएगा, आपको एग्री करना है। और एग्री करने के बाद इस जगह पे अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपका जो macOS 14.5 है ये अपडेट हो जाएगा। तो डाउनलोड के बाद इसका जो बिल्ड नंबर है वो पहले एक बार चेक कर लेते हैं। इसके लिए जाना पड़ेगा सेटिंग्स और इस जगह पे अबाउट, अबाउट के अंदर जाएंगे तो इस जगह पे इसका बिल्ड नंबर है तो 14.5 इसका बिल्ड नंबर है 23f79। तो इसका न्यू बिल्ड नंबर है जो 14.5 का। और इसके अंदर आपको फीचर आपको क्या देखने मिलता है, पहले इसको क्लोज कर देते हैं। इसके अंदर फर्स्ट जो फीचर आपको देखने मिलता है वो है अपना फाइंड माई के अंदर। फाइंड माई के अंदर जैसे आईफोन के अंदर आपको देखने मिलता है, आईपैड के अंदर देखने मिलता है, तो आपका मैक के अंदर भी ये देखने मिलता है। मैक के अंदर सेम जैसे इसके ऊपर जाएंगे और डबल क्लिक करेंगे, इस जगह पे रिमूव का ऑप्शन है, रिमूव दिस डिवाइस, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद सेम ऑप्शन आपको देखने मिलता है, prepare this device for repair. तो इस जगह पे कोई भी डिवाइस अगर आप रिपेयर के लिए भेज रहे हैं तो इस जगह पे उसका जो है फाइंड माई ट्रैक कर सकते हैं, जो आपका डिवाइस किधर है, तो आपको कंटिन्यू करना है, आप उसको ट्रैक कर सकते हैं जैसे आईफोन के अंदर आपको देखने मिलता है। इसके बाद बात करते हैं अपने बुक्स ऐप्स के अंदर। बुक्स ऐप्स जैसे आप क्लिक करते हैं और ये ओपन करेंगे तो एक नया फ्लैश स्क्रीन शो होगा और इस जगह पे जो है आपका रीडिंग का ऑप्शन है, जो, जो टुडे रीडिंग, जो इस जगह पे 5 मिनट्स का इस जगह पे टाइम दिखाता है, तो इस जगह पे आप इसको रीड कर सकते हैं। और इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है अपना सेटिंग और प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के अंदर। इस जगह पे पास की एक्सेस का ऑप्शन इसके अंदर भी आपको देखने मिलता है। जैसे पास की फॉर वेबसाइट, जैसे कोई भी एप्लीकेशन या कोई भी की अगर इस जगह पे सेव करते हैं तो ये भी जो है आपके मैक ओएस के अंदर ये शो होगा अगर मैकबुक आप यूज़ करते हैं। और इसके बाद जो है अपना पॉडकास्ट के अंदर, पॉडकास्ट जैसे ओपन करेंगे नया फ्लैश स्क्रीन शो होगा, कंटिन्यू करना है। तो इस जगह पे क्या होगा, कोई भी पॉडकास्ट इस जगह पे अगर ऑन करते हैं, ऑन करने के बाद उसका जो है कलरिंग चेंज होगा, जैसे आईफोन आईपैड के अंदर देखने मिलता है। तो इस जगह पे भी जो है अगर बीजेट के अंदर ऐड करेंगे मैकबुक के अंदर तो ये कलर भी आपको इस जगह पे चेंज देखने मिल जाएगा। तो इस जगह पे जो है आपका MacBook के अंदर नया वॉलपेपर ऐड नहीं किया। अगर आप जाएंगे सेटिंग्स के अंदर, सेटिंग्स के अंदर जाएंगे और नीचे वॉलपेपर सेक्शन के ऊपर आएंगे तो इस जगह पे कोई भी वॉलपेपर इस जगह पे नया ऐड नहीं किया, क्योंकि ऐड अगर करेगा तो इस नीचे के आपको देखने मिलता है। तो इस जगह पे जो है पुराना वाला ही आपको देखने मिलता है। तो इस जगह पे और कुछ नए फीचर, नए चेंजेस नहीं है जो MacBook के अंदर। और इसका जो साइज तीन जी बी के आसपास आपको देखने मिल जाएगा और 15 मिनट टाइम लगेगा इसको अपडेट करने के लिए। तो अपडेट करने के बाद मुझे क्या मिल रहा है, बैटरी लाइफ क्या इशू देखने मिल रहा है, तो भाई इस जगह पे अपडेट करने के बाद मुझे लगता है 14.4.1 था उससे बेटर परफॉर्मेंस देखने मिलता है। इसका जो रीज़न है बैटरी बैकअप बहुत ही ज़्यादा कंज्यूम कर रहा था मैक के अंदर, क्योंकि मैक के अंदर री अपडेट नहीं आया था। तो इस जगह पे जो है मैं एक उम्मीद कर सकता हूँ जो अच्छा अपडेट इस जगह पे देखने मिल सकता है macOS 14.5 के अंदर। अगर आप लोगों को कुछ इशू या प्रॉब्लम वगैरह देखने मिल रहे हैं तो आप लोग कमेंट्स में जाके ज़रूर बता सकते हैं। तो ये कुछ नए फीचर, नए चेंजेस था iPadOS 17.5 के अंदर और watchOS 10.5 के अंदर और macOS 14.5 के अंदर। उम्मीद है इस वीडियो को देख के आपके लिए कुछ यूज़फुल लगा होगा। अगर इस वीडियो को देख के आपके लिए यूज़फुल लगता है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल की नोटिफिकेशन को ऑल पर रखिए। जब मेरा वीडियो आएगा तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर फिर मिलेंगे। Good bye.